सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का पहला video है। अगर आपने कल के इन वीडियोस को नहीं देखा है सो डेफिनेटली जाकर के चेकआउट कर सकते हो। एंड इस video में बात करने वाले हैं q1 result के बारे में। कुछ कमेंट रिक्वेस्ट हैं जो पेंडिंग है तो मैं उसे कवर कर दूंगा uh, जब भी मुझे टाइम मिलेगा। जैसे आज तो q1 result का ही सिलसिला स्टार्टेड रहेगा, वो वही सब के बारे में बात होगी, तो आज टाइम नहीं मिलेगा, बट हाँ जब मुझे टाइम मिलेगा मैं कवर कर दूंगा। सो अगर आपका कमेंट रिक्वेस्ट, आपने कमेंट किया हुआ है, आ, कुछ रिक्वेस्ट किया हुआ है कमेंट में कि मुझे ऐसा video चाहिए, तो वो आ जाएगा, टेंशन मत करना। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सेवन थर्टी नाइन सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, एट हंड्रेड का टारगेट है। सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे q1 result के बारे में। इस video में बात करने वाले हैं Alkyl Amines के q1 के रिजल्ट के बारे में, और यहाँ पे इसका q1 result भी आ चुका है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसका q1 result actually ये जो पीडीएफ है ये आपको कैसे मिलेगा, आपको चेक कैसे करना है। तो इसके लिए आपको सिंपल सा आ जाना है बीएसई के वेबसाइट पे, आ, सर्च करना है Alkyl Amines, नीचे आओगे यहाँ पे आपको क्लिक करना है, then नीचे आओगे यहाँ पे आपको रिजल्ट दिख रहा होगा, ठीक है, थ्री पॉइंट थ्री एम बी का आपको क्लिक करना है, ये आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। पेज नंबर फोर पे आपको आ जाना है क्योंकि पेज नंबर फोर पे ही आपका रिजल्ट है। रिजल्ट के बारे में बात करने से पहले चार चीज़ें मैं जो आपको रेगुलर बताता हूँ, हर video में बताता हूँ कि मैं year on year and quarter on quarter दोनों के बारे में ही इस video में बात करूंगा, बट मेरा जो प्राइम फोकस होता है वो ईयर ऑन ईयर की तरफ ही होता है ज़्यादा। और सेकंड चीज़ की इस video में बात करने वाला है कंसोलिडेटेड नंबर्स के बारे में। आप बोलोगे यार कंसोलिडेटेड ये तो स्टैंडअलोन है, ये देखो, अच्छा ओके कंसोलिडेटेड यहाँ पे तो कुछ लिखा ही नहीं हुआ है, ना स्टैंडअलोन लिखा हुआ है ना कंसोलिडेटेड लिखा हुआ है। मैंने आपको बताया हुआ था अगर कंसोलिडेटेड लिखा हुआ नहीं रहे या फिर कुछ भी लिखा हुआ ना रहे, इसका मतलब वो स्टैंडअलोन नहीं है, वो कंसोलिडेटेड ही है, ठीक है। अगर स्टैंडअलोन होता और अगर लिखा भी रहता स्टैंडअलोन तो भी मैं उसे ही डिस्कस करता, क्यों? क्योंकि बाकी और कोई रिजल्ट है नहीं, आप समझ रहे हो। तो यही इसका कंसोलिडेटेड रिजल्ट है। और तीसरी बात कि यहाँ पे जो भी वैल्यूज़ लिखे हुए हैं, यहाँ पे आपको जो भी वैल्यूज़ दिख रहे हैं वो सारे वैल्यूज़ रुपीज़ इन करोड़ है। एंड लास्ट चीज़ कि यहाँ पे जो कॉलम का प्लेसमेंट है या फिर आप कह सकते हो कॉलम का जो सीक्वेंस है वो कैसा है, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले जो है यह है करंट क्वार्टर, यह है प्रीवियस क्वार्टर और यह है प्रीवियस ईयर का पहला क्वार्टर, और उसके बाद यह है फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री। तो इसके बारे में हम बातचीत नहीं करेंगे और बाकी तीनों को ही आपस में डिस्कस करेंगे और उनके बारे में ही बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं इधर थोड़ा सा, एंड मैं इसे कट कर देता हूँ क्योंकि इसके बारे में बात नहीं होने वाली है। ओके, सबसे पहले बात करते हैं टोटल रेवेन्यू के बारे में। तो टोटल रेवेन्यू कैसा रहा, फोर फोर्टी सेवन से घट करके फोर हंड्रेड फिफ्टीन पे आ चुका है, मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डिक्रीज हुआ है। और अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे तो four hundred fourteen point five one से बढ़ करके four hundred fifteen point two seven हो चुका है। तो यहाँ पे लगभग सत्तर लाख के आसपास जो है इंक्रीज हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, and year on year basis पे बहुत अच्छी खासी गिरावट है। तो total revenue year on year basis पे डिक्रीज हुआ है, तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया टोटल रेवेन्यू या टोटल इनकम जो कह लो। आगे बात करते हैं, अगर बात करूं मैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बारे में बात करूं।
तो यहाँ पे देख सकते हो 81.88 मतलब 82 करोड़ के आसपास था। 82 करोड़ से घट करके 49.77 करोड़ पे आ चुका है, मतलब लगभग 50 करोड़ पे आ चुका है आप कह सकते हो। तो 82 करोड़ से 50 करोड़ एक बहुत अच्छी खासी गिरावट है, मतलब हाफ तो मैं नहीं कहूँगा, 82 का हाफ 41 होता है, तो मैं हाफ नहीं कहूँगा, हाफ से ज़्यादा ही है, बट हाँ एक बहुत अच्छी खासी गिरावट हुई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगर आप यहीं पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे तो 84.64 से, सॉरी 48.64 से 49.77, तो यहाँ पे भी लगभग आपको एक करोड़ दस लाख के आसपास का, मतलब एक करोड़ ही समझ लो ऊपर नीचे करके, एक करोड़ का आपको जो है जंप देखने मिल रहा है, ठीक है, विच इज़ ऑब्वियसली बहुत कम है, बट हाँ जंप है। तो वही बात मैं फिर से बोलूँगा, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डिक्रीज हुआ है एंड ये मुझे पसंद नहीं आया, तो प्रॉफिट्स भी ऑब्वियसली अच्छे नहीं लगे मुझे। अगर मैं बात कर लूँ, एक बार, एक बार बात कर लूँ ईपीएस के बारे में, तो सोलह रुपये का ईपीएस जो है वो नौ रुपये या फिर कह लो दस रुपये का हो चुका है, राउंड ऑफ करके मैं बोल रहा हूँ। एंड अगर आप यहाँ पे देखोगे तो साढ़े नौ रुपये का जो ईपीएस है वो पौने दस रुपये के आसपास का हो चुका है, मतलब यहाँ पे इंक्रीज हुआ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे and year on year basis पे एज यूजुअल डिक्रीज हुआ है। तो एक बार मैं समरी के बारे में बात कर लेता हूँ कि यार ओवरऑल जो रिजल्ट है वो कैसा रहा। तो year on year and quarter on quarter के बारे में बात करेंगे, तीन चीज़ के बारे में बात करेंगे, रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट और ईपीएस। तो देखो यार, revenue year on year basis पे डिक्रीज हुआ है, नेट प्रॉफिट डिक्रीज हुआ है, ईपीएस डिक्रीज हुआ है, ठीक है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रेवेन्यू हल्का सा इंक्रीज हुआ है, एकदम हल्का सा, ठीक है, 70 लाख का इंक्रीज है, ठीक है। नेट प्रॉफिट एक करोड़ इंक्रीज हुआ है एंड ईपीएस जो है 25 पैसा इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मैंने छोटा छोटा टिक लगाया हुआ है, क्यों? क्योंकि ये इंक्रीज हुआ है बट नाम मात्र इंक्रीज हुआ है, इसको मैं इंक्रीज नहीं कहूँगा, ठीक है। अगर आपका सैलरी चार चार सौ रुपये से चार सौ एक रुपये हो जाता है तो यार मैं उसे इंक्रीज थोड़ी कहूँगा, मैं कहूँगा यार ठीक है, जितना था उतना ही है, ठीक है। हाँ, अगर आपका सैलरी 400 से, एग्जाम्पल के लिए मान रहा हूँ, 400 नहीं आप चालीस हज़ार मान लेना, ठीक है, आपका सैलरी 400 से बढ़ करके 420 हुआ या 430 हुआ, फिर भी लगता है यार चलो ठीक है, हाँ कुछ बढ़ा, लेकिन यहाँ पे 400 से बढ़ करके 401 होगा तो यार आप उसे थोड़ी कहोगे कि मेरा सैलरी बढ़ गया, वो चीज़ है। अगर आप मुझसे पूछोगे यार आपको रिजल्ट कैसा लगा, मैं पहले बता दूं नो रिकमेंडेशन, ठीक है, लेकिन मुझे रिजल्ट अच्छा नहीं लगा, ठीक है, रिजल्ट मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, बैड रिजल्ट्स। और अगर आप यहाँ पे देखोगे, क्योंकि ड्यूरिंग मार्केट ही रिजल्ट्स आए थे, आप देख सकते हो थर्टीन फिफ्टीन पे आया था, मतलब एक पंद्रह पे आया था, और उसके बाद से देख सकते हो क्या हुआ, एक पंद्रह नहीं उससे पहले ही आया था, ये अगर आप बोर्ड मीटिंग देखोगे तो एक दस के आसपास ही आया था, तो यहाँ पे देख सकते हो एक नौ पे आया था, तो एक पाँच वाले कैंडल से यहाँ पे गिरावट हुई, ठीक है। और उसके बाद जो है गिरावट एक बार एक कैंडल पे गिरावट हुई और उसके बाद जो है थोड़ा सा ये रुका, देन उसके बाद ये ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, एंड एंड अगर आप देखोगे जहां से गिरावट स्टार्ट हुई थी वहीं पे जा करके ये क्लोज भी हो गया।
तो आप बोलोगे यार मार्केट में तो मिक्स्ड रिएक्शन दिखा मुझे, लेकिन मैं ऐसा नहीं कहूँगा क्योंकि यार देखो आ, मतलब आज सुबह से ही जो है ये काफ़ी गिर रहा था, ठीक है, तो सुबह से ही एक्चुअली काफ़ी सेलिंग हुई थी, तो लास्ट में जो है रिजल्ट आने के बाद उतनी सेलिंग नहीं हुई क्योंकि सेलिंग जो है हो चुकी थी ऑलरेडी, थोड़ी सेलिंग हो चुकी थी, आप समझ रहे हो। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि मार्केट का भी सेंटिमेंट नेगेटिव ही था, बट मैं ऐसा नहीं कहूँगा बहुत नेगेटिव था, मिक्स्ड ही आप कह सकते हो, ठीक है, मिक्स्ड कह सकते हो, एक सेकंड, हाँ, तो मिक्स्ड कह सकते हो या फिर आप स्लाइटली नेगेटिव कह सकते हो, ठीक है, जो कहो। बाकी ठीक है यार, अब रिजल्ट्स तो आ, मुझे अच्छे नहीं लगे, बाकी आपको रिजल्ट कैसा लगा ज़रूर से आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और एंड करेंगे इसके साथ वीडियो को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद एंड thanks for watching.